नमस्कार, अगर किसी को bawaseer ke masse हैं जिसमें काफ़ी दर्द होता है तो दो दवा पर विशेष रूप से हमें ध्यान जाना चाहिए। इन दो दवा के बीच के अंतर को भी मैं समझाने का प्रयास करूंगा। पहली दवा muriatic acid, जो कि बवासीर की प्रधान दवाओं में से एक है। muriatic acid के बवासीर में गुदा द्वार के मस्से सूज जाते हैं, नीले पड़ जाते हैं, छुआ नहीं जा सकता, छूने से बेहद दर्द होता है। चादर छू जाए तब भी रोगी चिल्ला उठता है। ठंडे पानी से धोने पर दर्द बढ़ जाता है और गर्म पानी से आराम मिलता है, जबकि ठीक इसके विपरीत aloe में ठंडे पानी से आराम मिलता है, गर्म पानी से दर्द बढ़ जाता है। तो रोगी को अगर bawaseer ke masse में गर्म पानी से आराम आए तो muriatic acid देना है और ठंडे पानी से आराम आए तो aloe देना है। गुदा प्रदेश में भारीपन का अनुभव होना aloe के हर रोग में पाया जाता है। यह भारीपन शौच के एकत्रित हो जाने से हो सकता है, गुदा प्रदेश में आंव के इकट्ठा हो जाने से हो सकता है या फिर बवासीर में भी हो सकता है। aloe में bawaseer ke masse आंव से सने रहते हैं क्योंकि गुदा प्रदेश में एकत्रित आंव संकोचक पेशियों की शिथिलता के कारण बाहर रिसती रहती है और इन मस्सों को भिगोती रहती है। इस बवासीर में खुजली बहुत मचती है, इन मस्सों में सोरनेस होती है और ठंडे पानी से मस्सों को धोने से रोगी को चैन मिलता है, आराम मिलता है। aloe की प्रकृति में हमने कई बार बताया है कि aloe का रोगी ठंड पसंद करता है, इसलिए ठंडे पानी से उसे आराम मिलता है। muriatic acid के बवासीर में ठंडे की जगह गर्म पानी से आराम मिलता है, जबकि aloe में ठंडे पानी से आराम मिलता है। यही दो अंतर को आपको विशेष रूप से ध्यान देना है। अगर गुदा प्रदेश में मस्से हैं और गर्म पानी से आराम मिल रहा है तो बिल्कुल आपको muriatic acid, ठंडे पानी से आराम मिल रहा है तो उस पेशेंट को aloe देना है। आशा करता हूं आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।